नमस्कार, Recipe Mantra में आप सबका स्वागत है। आज हम besan ka halwa बनाएंगे। हलवा खाना सभी को बहुत ही पसंद होता है। अगर आपको मीठा खाने का मन हो और घर में कुछ ना हो तो झटपट आप इस बेसन के हलवे की रेसिपी को बना के सबको खिला सकते हैं। घर में अगर कोई गेस्ट आ जाए तब भी आप इस हलवे को फटाफट बना सकते हैं। तो रेसिपी को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करें। तो चलते हैं इसे बनाने के लिए।
सब्सक्राइब बटन दबा के मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक बटन दबा के मेरे वीडियोस को लाइक करें और हाँ, बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि आने वाले सभी लेटेस्ट वीडियो को आप सबसे पहले देख सकें।
besan ka halwa बनाने के लिए मैंने एक कढ़ाई ले लिया है। अब हम सबसे पहले इसमें डालेंगे घी। तो यहाँ पे मैंने तीन चौथाई कप घी लिया है। यहाँ पे हम सारा घी नहीं डालेंगे, थोड़ा सा घी हम बचा लेंगे, इसका इस्तेमाल हम बाद में करेंगे। गैस का आंच मैंने यहाँ पे बिल्कुल धीमा रखा है। अब हम इसमें डालेंगे एक कप बेसन। दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे लगातार चलाते हुए भुनेंगे। गैस का आंच मीडियम और लो के बीच में रखेंगे, क्योंकि अगर हम इसे तेज़ आंच पे भुनेंगे तो ये अच्छे से गोल्डन ब्राउन तो हो जाएंगे, लेकिन ये अच्छे से भुन नहीं पाएंगे। तो इसे भुनते समय गैस का आंच मीडियम और लो के बीच में रखें। बेसन को मैंने लगातार चलाते हुए 12 मिनट तक भून लिया है और बेसन का जो कलर है वो बिल्कुल चेंज हो गया है, आप देख सकते हैं। और इसमें से बेसन के भुनने की भीनी भीनी खुशबू भी आना शुरू हो गया है, यानी कि बेसन हमारा परफेक्ट भुन के तैयार है। हलवे को बनाते समय आप कोई भी एक कप या कटोरी ले लें, क्योंकि सभी चीज़ों को नापने के लिए एक ही बर्तन का इस्तेमाल करें, क्योंकि मेजरिंग का सही अनुपात होना बहुत ही ज़रूरी है। अब हम इसमें तीन चौथाई कप चीनी डाल देंगे। इतना चीनी हलवे के लिए बिल्कुल परफेक्ट है, लेकिन अगर आप थोड़ा ज़्यादा मीठा खाना पसंद करते हैं तो आप इसमें थोड़ा और चीनी मिक्स कर सकते हैं। तो चीनी को अब हम बेसन के साथ हल्का सा मिक्स कर लेंगे और अब हम इसमें डालेंगे पानी। तो जिस कप से मैंने बेसन लिया था उसी कप से मैं यहाँ पे पानी डाल रही हूँ और यहाँ पे मैंने दो कप पानी डाला है और ये बिल्कुल नॉर्मल पानी है। अब हम इसे लगातार चलाते हुए तब तक पकाएंगे जब तक कि हलवा हमारा अच्छे से गाढ़ा ना हो जाए। गैस का आंच मैंने मीडियम कर दिया है। हलवा हमारा पहले से काफ़ी गाढ़ा हो गया है। अब हम इसमें बचा हुआ घी भी डाल देंगे। अगर आप ज़्यादा घी खाना पसंद नहीं करते हैं तो यहाँ पे आप घी ना डालें, लेकिन ये हलवा है और हलवे में तो थोड़ा ज़्यादा घी बनता ही है, क्योंकि जब हम हलवा खाते हैं और हमारे मुंह में जो घी का ग्रीसी ग्रीसी सा जो टेस्ट आता है ना, वो बहुत ही लजीज होता है। तो इसलिए मैंने यहाँ पे थोड़ा सा बचा हुआ घी भी डाल दिया है। साथ ही साथ हम इसमें थोड़े से कटे हुए ड्राई फ्रूट्स डाल देंगे। यहाँ पे मैंने काजू और बादाम डाला है। आप अपनी पसंद के अनुसार से ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं या आपको जो पसंद हो ड्राई फ्रूट्स उसे डाल के इस हलवे को बना सकते हैं। अगर आप हलवे को थोड़ा और ज़्यादा अच्छा फ्लेवर देना चाहते हैं तो यहाँ पे आप केसर के कुछ धागे भी डाल सकते हैं। हमारा हलवा लगभग बन के पूरी तरीके से तैयार हो चुका है। बस कमी है तो इलायची पाउडर की, तो यहाँ पे मैंने चार इलायची को कूट के रखा है, उसे भी हम डाल देते हैं, क्योंकि इलायची पाउडर डालने से हमारे हलवे में बहुत ही अच्छी खुशबू आती है और हमारे हलवे का जो टेस्ट है वो दुगना हो जाता है।
मिक्स कर लेते हैं और ये हमारे बेसन का बहुत ही स्वादिष्ट हलवा बनकर तैयार हुआ है। और आप देख सकते हैं कि इसमें बिल्कुल भी गिल्टियाँ नहीं पड़ी हुई हैं, क्योंकि अक्सर हम जब हलवा बनाते हैं तो उसमें थोड़ी सी गिल्टियाँ हो जाती हैं। तो आप इस प्रोसेस से बना के देखिए, आपका भी हलवा बिल्कुल ग्रीसी ग्रीसी सा बनके तैयार होने वाला है। अब हम गैस बंद कर देते हैं और चलते हैं इस हलवे को सर्व करने के लिए। ये देखिए कितना अच्छा हमारा हलवा बन के तैयार हुआ है, बहुत ही स्वादिष्ट हलवा बन के तैयार हुआ है। आप इस हलवे को बनाएं, खाएं, सभी को खिलाएं। रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, क्योंकि अगर आप नहीं बताएंगे तो मुझे कैसे पता चलेगा कि मेरी ये रेसिपी आप सबको कैसी लगी। इसके ऊपर हम थोड़ा सा काजू डाल देते हैं ताकि ये देखने में भी अच्छा लगे। मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ Recipe Mantra में। तब तक के लिए बाय बाय।